हेलो एवरीवन, आज मैं बनाने वाली हूँ बड़े और बच्चों सभी का फेवरेट तो जो मैं टिफ़िन में रखूँगी। आज मैं बनाने वाली हूँ आलू बंडे। एक नया ट्विस्ट देंगे तो सबसे पहले आपको एक बोल में लेना है बेसन। तो यहाँ मैं थोड़े से आलू बंडे बना रही हूँ, इसे मैंने सिर्फ देखिए दो स्कूप ही लिया है। और साथ साथ मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ी सी हल्दी। हल्दी के साथ ही मैं इसमें डालूँगी नमक। तो नमक बहुत ही थोड़ा सा डाल रही हूँ क्योंकि मसाले में भी डालना है। और ये अजवाइन को इस तरह से हाथ से क्रश करके डाल देंगे। सभी चीज़ों को पहले हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर इसके बाद इसमें थोड़ा थोड़ा पानी करके हम इसका थिक सा बैटर बनाएँगे। तो कभी भी बेसन को घोलते समय उसमें पानी एक साथ ना डालें, उससे लम्स पड़ जाते हैं और फिर निकालने में मुश्किल पड़ती है। थोड़ा थोड़ा मिक्स करें और देखिए इस तरह की कंसिस्टेंसी होना चाहिए। बैटर को रखेंगे साइड में और आइए अब हम इसका मसाला बनाते हैं। एक कढ़ाई में डालें आप थोड़ा सा तेल, राई, जीरा और थोड़ा सा मैं अदरक भी डाल रही हूँ, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर। मसाले को अच्छे से भूनने के बाद उबले हुए आलू डालें, नमक डालें, धनिया पत्ती डालें और अच्छे से मसाले को मिक्स करें। और यहाँ मैं थोड़ा सा डाल रही हूँ इसमें आमचूर पाउडर और ये हमारा बढ़िया सा मसाला बनके तैयार है। थोड़े से मसाले को आप इस तरह से हाथ में ले लें, पैटी को ठंडा हो जाने से पहले, और इसमें हम रखेंगे बीच में पनीर का इस तरह से स्लाइस, जिससे बच्चों को पनीर का प्रोटीन भी मिल पाए और, और उनका मन और पेट दोनों ही भर जाए। पनीर को अच्छे से हम आलू से इस तरह से कोट कर लेंगे और आपको कम लगे आलू तो थोड़ा सा और ऊपर से ऐड कर सकते हैं। बेसिकली पनीर को हमें अच्छे से आलू के मसाले से कोट कर देना है। तो यहाँ मैं इसको रेक्टेंगल शेप में बना रही हूँ। तो ये देखिए हमारा एक जो मसाले का है पैटी वो बन के तैयार हो गया है। इस तरह से मैं एक और बना लेती हूँ। तो ये ऐसा स्नैक्स है दोस्तों जिसे बच्चे हुए बड़े झटपट से ख़त्म कर देंगे और बच्चों को टिफ़िन में कुछ इस तरह से इंटरेस्टिंग देंगे तो उनका जो टिफ़िन खाने का इंटरेस्ट है वो बढ़ जाएगा। तो यहाँ मैंने एक और पनीर से रैप करके बना लिया है और हम जो हमने बैटर बनाया था बेसन का उसमें इसको अच्छे से हम कोट कर देंगे, देखिए इस तरीके से। और फिर आप इसको थोड़ा सा फोक से निकालें जिससे एक्स्ट्रा बैटर जो है वो वापस ड्रिप हो जाए। और ये देखिए मैंने इसको कढ़ाई में डाल दिया गरम तेल में। तो अब ये इसको बढ़िया से हम गोल्डन सेक लेंगे इस तरीके से। और मैं आपको एक कट करके भी दिखाऊंगी। ये देखिए इतना ज़बरदस्त नाश्ता है कि खाते ही मज़ा आ जाएगा। बस इसमें आप थोड़ा सा तीखा डालें अगर बड़ों के लिए बना रहे हैं। और यहाँ मैं सारे के सारे जो हमारे आलू बंडे वो डाल दूँगी, साथ से थोड़ा केचप डाली हूँ, आप धनिया की चटनी भी डाल सकते हैं।
If you like the recipe then do follow, like and share for more.